मा, मेरी मा, मेरी सब से अच्छी मा, मेरी मा, मेरा कितना ख्याल रखती है, मेरी लिए टाइम से खाती है, टाइम से पीती है, और टाइम से सोती भी है, ताकि मैं स्वस्थ रहू, कभी कभी तो मन ही मन मुझसे बाते भी करती है, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये सब देखकर खुशी से मेरा रोम रोम खिल उठता है मैं आनद भी भोर हो जाती हूँ क्या हुआ मा आपको कोई परिशानी है बताओ ना मा आपके होर दुख दर्द का मुझे अहसास होता है मा मुझे दर्द हो रहा है अगर आपको कोई परिशानी है प्लीज मा मुझे बताओ मैं आपके लिए हर दर्द खुशी से सहलूँगी मा आपके बेटी इतनी भी कमजोर नहीं है जब आप मेरा हर दर्द से ख्याल रखती हो तो क्या मैं आपके दर्द को नहीं बाच सकती मुझे बताओ मा आपको क्या फरिशानी है मैं आपकी खुशी के लिए हर दर्द सहले को तयार हूँ मा मा मुझे दर्द हो रहा है मा मुझे सूरे से गद रहा है मा आप कुछ बोलते क्यों नहीं हो आज आपको हर्कत भी नहीं कर रही जिससे आपको मेरे होने का हिसास हो क्या बात है मा भग्वान के लिए खुशता बोला मा, प्लीज मा, खुशता बोला मा, मा, मैं तरसे हारी जा रही हूँ कोई मुझे मानने की गोश्च कर रहा है मुझे बचा लो मा, मुझे बचा लो मैं आपके आज चोड़ती हूँ, मुझे बचा लो मा, मुझे बचा लो मा आप मैं समझी, आप मेरे अस्तित्वी में का देना चाहती हो मुझे माई ड़ना चाहती हो लेकिन क्यों मा, मुझे आशा कौन सा अपराज हो गया जिसके लिए इतनी बड़ी सजा जे रही हالم हो मेरे कौन सी भूल के लिए मेरा वजूद ही मिता देना चाहती हो क्या इसलिए कि मैं एक लड़की हो क्या इसलिए कि आपको मेरा पढ़ाई का खर्च उठाना पड़ेगा या फिर इसलिए कि मेरे साधी में आपको दहच देना पड़ेगा मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए मा मैं हमेशा आपको छाया बनकर आपके साथ रहूंगी कुछ नहीं मांगूंगी पर मुझे बचा लो मा मुझे बचा लो मेरा जो आपकी ममता पर रहतो तुई स्वास है उसका कतल मत करो मा मैं आपका अंस हूँ मा क्या आप ये भूल गई कि आप भी एक औरत हो क्या आप ये भूल गई कि एक दिन आप भी मेरी तरह अपनी मा की गर्भु मेरा ही होगी आपकी माने तो बड़ी रिफाज़त के साथ आपको इस दुनिया में उतारो होगा तो आपको क्या होग बनता है मेरे पैदा होने से पहले ही मेरा कतल कर दो मा मा ये राक्साज मुझे जाबू से गढ़ रहा है आप चुप लेटू हो क्या आज आपको अपनी देटी की कोल पुका नहीं सुने दे रही देखा इस जलार ने तो मेरा एक हाथ ही काट दाला मा तुम कुछ करते क्यों नहीं हो ये मेरा हग पैर काट रहा है मा मुझे देवसे सिहा रही है मा अपसौस होता है ये सोच कर हर तरफ से आप परवती मा सरस्वती मा लक्षमी मा और दूसरी तरफ से उन्ही के अंस का कटला कर देती हो वो भी एक मेरी तरफ किसी के गर्भू में रही होगी तो पर फिर वेदबा मेरे साथ ही क्यों मा मा देखो ये कैसा है आप मेरी गर्दें पर चाकुच ला रहे पर अब आपसे मनने के करने से कौन हर्दा नहीं आपने का मंता का कटल कर दाला खेय भुद्वान आपको इस अबराज के लिए शमा करे मैं जा रही हो मा ये राक्स सुद्वी जिन्दा नहीं छोड़ेगा मेरा आख्री प्रेणंस विकार करो पर जाने से पहले मैं आपको एक बात करना चाहती हो आप कभी भी लड़की बनकर किसी के गर्भ में मत जाना वरना मेरी तरह कोई आपका भी कटला कर देगा अलवीदा मा अलवीदा